नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस video में हम डिस्कस करेंगे कि coltro as capsule का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, coltro as capsule को कैसे लेना चाहिए और coltro as capsule की वजह से क्या side effects हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि coltro as capsule को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। coltro as capsule के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है। coltro as capsule के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन रोसुवेस्टेटिन और एस्पिरिन होता है। रोसुवेस्टेटिन शरीर में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को कम करता है और एस्पिरिन खून को पतला करती है। शरीर में कोलेस्ट्रॉल का लेवल अधिक होने पर शरीर की नसों में धीरे-धीरे कोलेस्ट्रॉल जमा होने लगता है, जिसकी वजह से शरीर की नसों में ब्लड का सर्कुलेशन कम होने लगता है। ब्लड का सर्कुलेशन कम होने की वजह से दिल का दौरा पड़ने का और लकवा लगने का जोखिम अधिक हो जाता है। coltro as capsule शरीर में बैड कोलेस्ट्रॉल के लेवल को कम करता है और शरीर में गुड कोलेस्ट्रॉल के लेवल को बढ़ाता है। इसके अलावा coltro as capsule खून को पतला करता है, जिसकी वजह से दिल का दौरा और लकवा लगने का जोखिम कम हो जाता है। जिन व्यक्तियों को पहले कभी दिल का दौरा या लकवा लग चुका है, ऐसे व्यक्तियों को भी डॉक्टर आगे दिल के दौरे या लकवा लगने के जोखिम को कम करने के लिए भी coltro as capsule को लेने की सलाह दे सकते हैं। side effects की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में coltro as capsule की वजह से कोई side effects नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में coltro as capsule की वजह से कुछ side effects हो सकते हैं, जैसे सिरदर्द होना, बदहजमी, शरीर में कमजोरी व थकान होना, नाक से खून आना, पेट से गैस निकलना, कब्ज और कुछ व्यक्तियों में दस्त होने की समस्या भी हो सकती है। coltro as capsule की वजह से ब्लड शुगर लेवल अधिक हो सकता है। coltro as capsule की वजह से कोई चोट लगने के बाद ब्लीडिंग होने का जोखिम अधिक हो जाता है। अगर आप coltro as capsule को ले रहे हैं और आपको अगर ज्यादा चोट लग गई है तो आपको तुरंत ही नजदीकी हॉस्पिटल में जाना चाहिए ताकि अधिक ब्लीडिंग होने के जोखिम को कम किया जा सके। कुछ व्यक्तियों में coltro as capsule की वजह से लिवर डैमेज भी हो सकता है। इसके अलावा coltro as capsule की वजह से शरीर की मांसपेशियों में दर्द, जोड़ों में दर्द और कमर में दर्द आदि side effects भी coltro as capsule की वजह से हो सकते हैं। अगर आपको coltro as capsule को लेने के बाद शरीर की मांसपेशियों या जोड़ों में बहुत तेज दर्द होता है तो आपको तुरंत ही डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए, क्योंकि ये लक्षण रैब्डोमायोलिसिस के भी हो सकते हैं। रैब्डोमायोलिसिस होने पर मांसपेशियों के टिश्यू डैमेज हो जाते हैं। मांसपेशियों के टिश्यू डैमेज होने की वजह से मांसपेशियों से मायोग्लोबिन नाम का एक प्रोटीन निकलता है जो ब्लड में मिल जाता है, जिसकी वजह से किडनी भी डैमेज हो सकती है। वैसे coltro as capsule की वजह से रैब्डोमायोलिसिस होने की संभावना बहुत ही कम होती है, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में coltro as capsule की वजह से रैब्डोमायोलिसिस भी हो सकता है। अब हम डिस्कस करेंगे कि coltro as capsule को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। coltro as capsule को खाना खाने के बाद लेना रिकमेंडेड होता है। 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर coltro as capsule को दिन में एक ही बार लेने की सलाह देते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि coltro as capsule को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। अगर किसी व्यक्ति की कोई सर्जरी होने वाली है या दांत निकलवाना है तो ऐसी स्थिति में डॉक्टर सर्जरी करने से या दांत निकालने से एक से लेकर दो सप्ताह पहले coltro as capsule को रोकने की सलाह दे सकता है। इसलिए यदि आपकी सर्जरी होने वाली है या आपको दांत निकलवाना है तो आपको coltro as capsule के बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए। शरीर में प्लेटलेट्स कम होने पर, पेट में अल्सर होने पर, पेट में ब्लीडिंग की समस्या होने पर, हीमोफीलिया होने पर, ब्रेन हेमरेज होने पर और लिवर या किडनी की कोई गंभीर बीमारी होने पर coltro as capsule को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है। इसलिए इन कंडीशंस में डॉक्टर की सलाह के बिना coltro as capsule को नहीं लेना चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए coltro as capsule का सेवन करना सुरक्षित नहीं है। इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को डॉक्टर की सलाह के बिना coltro as capsule को नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका coltro as capsule से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।